हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका dataflair core java programming के इस सर्टिफिकेशन कोर्स में, जहां पर हम आज देखने वाले हैं Implementation of Static. मैंने अभी आपको समझाया Static के मल्टीपल यूजेस हैं, like in Java we have a static variable, static method, static object, static block. ठीक है, तो क्लासरूम में मैंने आपको इसका बहुत डिटेल में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दिया था। डिटेल में इंट्रोडक्शन का मतलब यह है कि हमने डिटेल में बात कर ली थी कि Static को हम क्यों यूज करते हैं, Static आइडेंटिफायर क्या होता है। लेकिन यहां पर आज हम इसका थोड़ा सा इंप्लीमेंटेशन देखते हैं ताकि आपको coding से समझ में आएगा कि किस तरीके के इंटरव्यू क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं Static को लेके। और जैसा मैंने आपको कहा है कि हम लोगों का जो प्लेसमेंट रेडी कोर्स है वहां पर ऐसे आपको बहुत सारे अलग-अलग क्वेश्चंस मिलेंगे, क्विजेज मिलेंगे। तो यहां पर आप देखिए कुछ Examples हम देखते हैं। तो मैं यहां पर एक नई फाइल क्रिएट करता हूं जिसको मैंने नाम दिया टेस्ट Static डॉट java के नाम से, ठीक है। और यहां पर मैंने क्लास बनाई है क्लास टेस्ट Static के नाम से, ओके। तो यहां पर हम अलग-अलग कॉन्सेप्ट देखते हैं Static को लेके किस तरीके की एप्लीकेशंस हम बनाते हैं, ओके। जैसे यदि मान लीजिए आपसे बोला जाए कि बॉस मैंने एक क्लास बनाई है, अब मुझे ये पता करना है कि उस क्लास में कितने नंबर ऑफ Object मैंने डिफाइन करे हैं, कि उस क्लास के Object कितने डिफाइन करे हैं। अब देखिए ये question multiple time top MNCs में पूछा गया है कि सपोज करिए मैंने क्लास क्रिएट की है क्लास एबीसी, तो मुझे ये पता करना है कि मैंने इस क्लास एबीसी के कितने नंबर ऑफ Object डिफाइन करें। लाइक अगर मैं लिखता हूं ABC A one equal to new ABC, ठीक है। इसके बाद मैंने सेकंड Object बनाया एबीसी ए टू, ठीक है। इसके बाद मैंने <clears throat> third Object डिफाइन किया है ए थ्री, और यदि मैं लिखता हूं यहाँ पे एबीसी डॉट डिस्प्ले, तो मुझे ये पता चल जाए कि इस क्लास के नंबर ऑफ Object कितने क्रिएटेड हैं, तीन। तो यहां पर आप समझिए मुझे नीड होगी Static Variable की, क्योंकि Static Variable के बारे में मैंने आपसे कहा था ये क्लास लेवल वेरिएबल होते हैं, ये किसी इंस्टांस के करस्पॉन्डिंग मेमोरी एलोकेट नहीं करते हैं। क्योंकि यदि मान लीजिए मैं यहां पर एक वेरिएबल डिक्लेयर करूंगा काउंट, जिसको यूज हम करेंगे काउंट करने के लिए। मैं आपको फिर वही बात कह रहा हूं कि आप समझिए इस टाइप के क्वेश्चंस टॉप मोस्ट एमएनसीज में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाते रहेंगे। और ये एक एग्जांपल मैं आपको बता रहा हूं, बट हम लोगों का जो प्लेसमेंट रेडी कोर्स है उसमें इससे आपको मिनिमम ट्वेंटी क्वेश्चंस केवल और केवल Static को लेके मिलने वाले हैं, तो इसलिए थोड़ा सा फोकस्ड होकर इसको समझने की कोशिश करिए, ओके। तो यहां पर आप देखिए <clears throat> मैंने अगर इसको काउंट को डिक्लेयर किया, अब यदि मान लीजिए मैं यहां पर सपोज कंस्ट्रक्टर में इसको इंक्रीमेंट करता हूं, मैंने लिख दिया एबीसी, और इस एबीसी में आपने यहां पे, क्योंकि हमें ये पता है कि बॉस क्लास का Object बनेगा तो क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, तो यदि मैं यहां पर काउंट प्लस प्लस कर देता हूं, अब मैंने यहां पर एक डिस्प्ले Method बना ली सपोज, ठीक है। अब इस डिस्प्ले Method को आपने देखा मैंने जो कॉल किया है वो क्लास के नाम के साथ किया है, लेकिन और यहां पर मैंने लिख दिया सपोज सिस्टम dot out dot println, ठीक है, और ये मैंने काउंट को प्रिंट कर दिया। मतलब आप एक ही एग्जांपल से समझिए कि Static Variable की क्या नीड होगी। लेकिन आपको क्या लगता है, यदि मान लीजिए, चलिए मैं अभी इसको किसी भी Object से कॉल कर लेता हूं, मैंने लिख दिया ए थ्री डॉट डिस्प्ले, तो यहां पर मुझे आउटपुट थ्री नहीं मिलेगा, वन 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 मिलेगा, क्योंकि ये, ये जो वेरिएबल है ये इंस्टांस वेरिएबल है, और इंस्टांस वेरिएबल वो होते हैं जो किस हर इंस्टांस के लिए अलग-अलग मेमोरी एलोकेट करेंगे। तो यहां पर क्या होगा, ए वन के लिए काउंट पहले जीरो होगा, लेकिन इंक्रीमेंट होकर कंस्ट्रक्टर में वन हो जाएगा। ए टू के लिए काउंट जीरो होगा जो कि वन हो जाएगा, और अगर मैं काउंट को प्रिंट करूंगा किसी भी Object के लिए, मान लीजिए ए, ए थ्री के लिए, तो मुझे आउटपुट वन मिलेगा। मैं किसी भी Object के लिए इसको प्रिंट करूं मुझे आउटपुट वन मिलेगा। ये देखिए आप, यदि आप इसको रन करते हैं you will get the result one. लेकिन यदि आप चाहते हैं कि डिस्प्ले Method आपको टोटल नंबर ऑफ Object बता दे और इसकी कॉलिंग भी आप क्लास के नाम के साथ कर सकें, राइट, तो यहां पर मैं इस Method के आगे भी Static Keyword यूज करूंगा और यहां पर मैं इस वेरिएबल को भी कैसा बना दूंगा, Static. ओके, तो यहां पर अब आप समझिए, अगर अब ये Method Static है तो इसका मतलब है अब मैं इसको क्लास के नाम के साथ कॉल कर सकता हूं, और अगर ये वेरिएबल Static है मतलब ये तीन Object के लिए कॉमन होगा, it is common for all the object. तो पहला Object बना तो भी काउंट वन होगा, सेकंड Object के लिए काउंट वन से टू होगा, और थर्ड Object के लिए काउंट टू से थ्री होगा, क्योंकि now this count is not instance variable, it's a class variable, right. तो आप देखिए यदि मैं इसको रन करता हूं तो आउटपुट में अब मुझे मिलेगा थ्री। ओके, और यदि मैं और Object बना देता हूं, मान लीजिए मैंने यहां पर नंबर ऑफ Object और डिफाइन कर दिए, मैंने दो Object और बना दिए, राइट। फॉर एग्जांपल मैंने इसका नाम रख दिया ए फोर, इसका नाम मैंने रख दिया A five, and when I run this code so I get the result five here. तो आप समझिए कि किस तरीके से आपसे इंटरव्यू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, Static Method क्या होती है। अब ये भी ध्यान रखिए कि Static Method क्लास के केवल Static Variable को ही अलाउड करेगी। कि मान लीजिए अगर मैंने यहाँ पर कोई वेरिएबल ले लिया एम, और अगर ये नॉन Static Variable है तो यहां पर अगर मैं इसको एक्सेस करने की कोशिश करूंगा so I get an error, because static method only allowed the variable जो कि क्लास के करस्पॉन्डिंग मेमोरी एलोकेट करते हैं, ना कि Object के, ठीक है, जो कि इंस्टांस वेरिएबल नहीं हो वही यहां पर यूज हो सकते हैं, क्योंकि ये Method Static है, राइट। तो अब देखिए अब एरर आ जाएगी, non static M can not be a reference of static context, right. ये छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे समझना पड़ेंगे कि किस तरीके से आपसे इंटरव्यू क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो I hope अभी आपको Static Variable समझ में आया है, Static Method समझ में आई है, राइट। लेकिन अब आप देखिए एक कॉन्सेप्ट होता है Static Block क्या होता है, what is Static Block. तो Static Block वो ब्लॉक होता है जो किसी भी क्लास में सबसे पहले अपना एग्जीक्यूशन परफॉर्म करता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिख दिया Static और ये Static Block बना दिया, और यदि मैं लिखता हूं यहाँ पे system dot out dot println, suppose this is static block, this is static block, right.
तो अब ये Static Block एग्जीक्यूशन कब परफॉर्म करेगा? जैसे ही आप इस क्लास की कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे, मतलब मैं Object ना बनाऊं तो भी चलेगा, अगर मैं केवल abc डॉट डिस्प्ले लिखूंगा, अभी तो खैर m को हम हटा देते हैं, otherwise this program will show an error, ठीक है, क्योंकि m non static variable है, वो मैंने आपको केवल समझाने के लिए यहां पर लिखा था। तो अब आप देखिए मैंने क्या किया इस प्रोग्राम में, केवल एक डिस्प्ले Method को कॉल किया, दैट्स इट. लेकिन फिर भी आपका प्रोग्राम डिस्प्ले के पहले काउंट की वैल्यू तो जीरो देगा, लेकिन उसके पहले मुझे आउटपुट देगा this is static block, right. देखिए आप, मैं अगर इसको रन करता हूं तो पहला आउटपुट मुझे मिलेगा this is static block and then zero. और वो इसलिए क्योंकि क्लास की किसी भी एक्टिविटी पे सबसे पहले आपका प्रोग्राम Static Block को एग्जीक्यूट करता है। अब आप देखिए यहां पर अगर मैं क्लास के नंबर ऑफ Object डिफाइन करता हूं, ठीक है, तो अब यहां पर आप समझिए, ये ध्यान रखिएगा कि Static Block केवल एक ही बार कॉल होता है फर्स्ट टाइम पे, लेकिन यदि मैंने नंबर ऑफ Object यहां पे बनाए हैं तो हर बार आपका प्रोग्राम कंस्ट्रक्टर को बार बार कॉल करेगा। देखिए अब यहां पर अगर मैं लिखता हूं दिस इज कंस्ट्रक्टर, ठीक है, यदि मैंने लिखा दिस इज कंस्ट्रक्टर, राइट, और मैंने नंबर ऑफ Object कितने डिफाइन किए हैं, छह, तो कंस्ट्रक्टर की कॉलिंग हमेशा होगी, लेकिन क्या हर Object के लिए Static Block कॉल होगा? ये देखिए आप, मैं इसको रन करके आपको बताता हूं तो शायद आप बेटर इसको अंडरस्टैंड कर पाए कि Static Block उसने एक ही बार कॉल किया है, बट कंस्ट्रक्टर की कॉलिंग मल्टीपल टाइम हुई है। तो ये समझिए। लेकिन एक चीज और नोटिस किया आपने, पहले उसने Static Block को कॉल किया, फिर उसने कंस्ट्रक्टर को कॉल किया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इंटरव्यू में पूछा जाता है कि यदि Static Block भी है और कंस्ट्रक्टर भी है तो पहले दोनों में से कौन कॉल होगा, तो पहले Static Block कॉल होगा। तो ऐसे छोटे छोटे से क्वेश्चंस, इस टाइप के ट्रिकी क्वेश्चंस, इंटरव्यू क्वेश्चंस आपको बहुत मिलने वाले हैं हम लोगों के प्रीमियर कोर्स में, जो कि techvidvan के Website पे अवेलेबल है। ठीक है, तो आई होप ये Static Block आपको समझ में आया है, Static Method आपको समझ में आई है, ठीक है, Static Variable का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया है। और देखिए Object भी Static होता है। मैं आपको इसका एक एग्जांपल बताता हूं। हमने ये पढ़ा है कि जो, ये तो अभी खैर मैं इसको कमेंट कर देता हूं। अब देखिए, मतलब यदि मैं सिस्टम डॉट आउट लिख रहा हूं तो यहां पर आउट क्या है, this is an object, out is an object, लेकिन वो सिस्टम क्लास के नाम के साथ कॉल हो रहा है, तो that means it is an static object. तो आउट जो है वो Static Object है, तो इसका मतलब है कि Object को भी हम Static बना सकते हैं। ठीक है, मैं यहां पर लिख देता हूं दिस इज अ Method, कुछ भी लिख देते हैं हेलो फ्रेंड, क्योंकि ये खैर अभी हमें आउटपुट नहीं देखना है। केवल आपको मैंने ये बताया कि जो आउट Object है वो सिस्टम क्लास का Static Object है। सो यदि आपको लगता है कि आपको भी अपनी क्लास में किसी Object को Static बनाना है तो definitely you can define your object as an static object, right. तो आई होप ये Static के कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहे हैं, और इस तरीके के और डिटेल कॉन्सेप्ट को देखना है अगर आपको, तो techvidvan की साइट पे आपके लिए पूरा प्लेसमेंट रेडी कोर्स अवेलेबल है। तो चलिए फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, और ऐसे ही कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बातचीत होगी। Till then take care, bye bye.